आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि Whatsapp पे request account info क्या होता है और यह ऑप्शन कहाँ रहता है और इसको कैसे यूज करते हैं और इसे यूज करने से क्या क्या बेनिफिट है, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो नमस्कार दोस्तों, Quick India चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको हम request account info के यहाँ पर हम बेनिफिट के बारे में बता देते हैं। तो इसमें इसको यूज करने से यही बेनिफिट है कि जब से अभी तक आप Whatsapp यूज किए हैं तो यहाँ पर Whatsapp के पास आपका पूरा डाटा रहता है, यानी कि जो भी फ़ोटो वीडियो कोई भी इसे चैट किए हैं, वहाँ पर फ़ोटो किसी को भेजे हैं, वीडियो किसी को भेजे हैं, डिलीट किए हैं, सारा डाटा यहाँ पर Whatsapp के पास रहता है। तो यहाँ पर आप उसको रिक्वेस्ट भेज सकते हैं और यहाँ पर अपना जो भी डाटा है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। केवल आपको यहाँ पर मैसेज का यह सेवा उपलब्ध नहीं होता है, केवल आपको यहाँ पर मैसेज को यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। मैसेज के अलावा सभी डाटा Whatsapp के पास रहता है, जो कि आपको 3 दिन के बाद यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इसको रिक्वेस्ट भेजना पड़ता है। तो सबसे पहले आपको अब चलिए बताते हैं कि यह ऑप्शन रहता कहाँ है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको Whatsapp ओपन कर लेना है। Whatsapp ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा। उसके बाद ऊपर में आपको एक 3 डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक request account info का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक रिक्वेस्ट रिपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर अपना जो भी Whatsapp से डाटा डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको सिंपल रिक्वेस्ट रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको थोड़ा देर वेट करने के लिए कहेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे को 3 दिन का टाइम दिया गया है और यहाँ पर 3 दिन के बाद यहाँ पर जो भी यहाँ पर रिक्वेस्ट भेजे हैं तो यहाँ पर हमको 3 दिन के बाद Whatsapp मेरा जो भी डाटा था उसको प्रोवाइड कर देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा भी गया है कि 3 दिन के अंदर में आपको यहाँ पर जो भी आपका Whatsapp का डाटा है उसे यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए अवेलेबल कर दिया जाएगा। और यहाँ पर उसके बाद 3 दिन के बाद यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करके अपना जो भी Whatsapp का यहाँ पर डाटा है, यानी कि जैसे जैसे आप Whatsapp यूज किए हैं और किसको किसको फ़ोटो वीडियो जो भी चीज़ शेयर किए है, भेजे है, सारा चीज़ यहाँ पर आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने Whatsapp पे request account info का यूज कर सकते हैं। और आपको पता चल गया होगा कि ये ऑप्शन रहता कहाँ है और इसे कैसे यूज करते हैं और इसके यूज करने से क्या क्या बेनिफिट है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।